इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों, मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर हमारे पास एक चवालीस चालीस Amplifier है, उसको हम Home theater की तरह यूज़ करना चाहते हैं। एक चैनल के अंदर हम अपना खाली बेस ही बेस लाना चाहते हैं और एक चैनल के अंदर खाली आवाज़ आवाज़ लाना चाहते हैं। तो मैंने दोस्तों ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि मेरे पास बहुत ही कमेंट आ गए थे कि सर हमें ये circuit पहले जो आपने बासठ तिरासी में करके दिखाया था वही हमें चवालीस चालीस के अंदर भी करके दिखाएं। तो देखिए इसके अंदर सिर्फ मैंने खाली दो कंपोनेंट चेंज करे हैं बोर्ड के अंदर, और दो ही कंपोनेंट से जो हमारा, अब देखिए इसके अंदर एक चैनल के अंदर देखिए आवाज़ कैसी आ रही है और एक चैनल के अंदर आवाज़ किस तरीके से आ रही है। तो ये देखिए ये एक चैनल के अंदर आवाज़ इस तरीके से आ रही है और मैं आपको दूसरे चैनल में सुनवाता हूँ आवाज़ को, और ये हमारी दूसरे चैनल की आवाज़ है। तो देखा आपने, एक चैनल के अंदर खाली बेस ही बेस आएगा और एक चैनल के अंदर आपका बेस और ट्रेबल दोनों आएगा। ये देखिए, तो ये देखिए ये एक चैनल के अंदर है और दूसरे के अंदर मैं सुना देता हूँ। इसके अंदर देखिए बास ट्रेबल दोनों आएगा आपका, क्योंकि मेरे पास दोस्तों बहुत कमेंट आ गए थे दोस्तों के, तो इसलिए मैंने सोचा कि आज ये वीडियो बना ही देता हूँ। तो ये देखो ये वाला जो चैनल है ये नॉर्मल है, मैंने इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं किया है। इसके अंदर मैंने चेंज किया है तो इसके अंदर खाली बेस ही बेस आ रहा है। तो अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों मैंने इसके अंदर क्या चेंज किया है और आपको circuit के अंदर क्या चेंज करना है, जिससे कि आप अपने भी Amplifier में इसी तरीके से कर सकें। तो दोस्तों देखिए इसके अंदर आपको क्या करना है। देखिए ये चवालीस चालीस जो आईसी है, तो देखिए दोस्तों इसके अंदर आपको चेंज क्या करना है। यहाँ पर देखिए लास्ट वाली जो पिन दिखाई दे रही है आपको, ये पिन अगर आप आईसी को इस तरीके से पकड़ते हैं, ये देखिए चवालीस चालीस आईसी है, ट्रेंगल की आईसी है। ट्रेंगल आईसी आपकी जो है ओरिजिनल होती है। अगर आप चाहें तो कभी भी शॉप पे जाएं तो ट्रेंगल आईसी मांगे कि देखिए ट्रेंगल आईसी का ये लोगो है, ये आईसी ओरिजिनल होती है और इसकी जो है हीटिंग बहुत कम होती है और जल्दी से ये आईसी ख़राब नहीं होती है। आप हमेशा ट्रेंगल आईसी लेंगे, थोड़ी महंगी मिलेगी लेकिन उसके अंदर क्वालिटी होती है और अच्छी होती है। तो देखिए इस तरीके से अगर आप आईसी को पकड़ते हैं तो पहले नंबर की पिन होगी, और अगर इस तरीके से आप आईसी पकड़ेंगे तो यहाँ से ये लास्ट वाली पिन होगी। तो देखिए इसमें लास्ट वाली पिन पे हमने क्या करा है, मैं आपको देखिए डायरेक्ट दिखा देता हूँ। देखिए इसके अंदर जो ये लास्ट वाली पिन है, ये आईसी देखिए इस तरीके से है यहाँ पर लगी हुई। तो ये देखिए ये लास्ट वाली पिन आ गई है और लास्ट वाली पिन पे देखिए यहाँ पर एक Capacitor लगा हुआ है। ये देखिए ये एक Capacitor लगा हुआ है, एक रेजिस्टेंस लगी हुई है। इस रेजिस्टेंस को आपको चेंज करना होगा। यहाँ पर जो भी आपकी रेजिस्टेंस लगी हुई है, यहाँ पर 120 ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई थी, मैंने यहाँ पर अड़सठ ओम की रेजिस्टेंस लगा दी है। आपको सिर्फ ये करना है कि आपकी यहाँ रेजिस्टेंस जितनी भी लगी हुई है उसका आधा कर देना है आपको। अगर यहाँ पर 220 लगी हुई है तो आपको 100 ओम लगा देनी है, और अगर आपकी यहाँ पर 120 ओम लगी हुई है तो आप यहाँ पर अड़सठ ओम या 60 ओम की रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस, ये देखिए 120 ओम लगी हुई है इस चैनल पे, यहाँ पर बास और ट्रेबल दोनों आ रहा है। और यहाँ पर मैंने क्या करा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस मैंने अड़सठ ओम की लगा दी, और अड़सठ ओम की रेजिस्टेंस लगाने के बाद देखिए मैंने इसके अंदर क्या करा है, एक बार मैं आपको और बता देता हूँ। ये देखिए ये आईसी इस तरीके से लगी हुई है, और जो लास्ट वाली पिन है ये देखिए, ये लास्ट वाली पिन पे ये रेजिस्टेंस है। यहाँ पर आप अपने सर्किट में देख सकते हैं कि ये जो लास्ट वाली पिन है, पहले कंडेंसर लगा होता है, कंडेंसर लगने के बाद एक रेजिस्टेंस आती है, उस रेजिस्टेंस को आपको हाफ कर देना है। जो भी आपकी लास्ट वाली पिन पे रेजिस्टेंस आती है उस रेजिस्टेंस को आपको आधा कर देना है। ये देखिए अगर आप आईसी इस तरीके से पकड़ेंगे तो लास्ट वाली पिन है, और अगर आईसी को इस तरीके से सर्किट में लगी हुई होगी आपकी तो पहले नंबर की पिन है। तो देखिए इस रेजिस्टेंस को मैंने आधा कर दिया। ये देखिए सर्किट में यहाँ पर 120 120 ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई थी, मैंने यहाँ पर उसको आधा कर दिया। आधा करने के बाद होगा होगा क्या इसके अंदर कि आवाज़ थोड़ी और तेज़ हो जाएगी। तेज़ होने के बाद फिर हमें क्या करना है इसके अंदर, यहाँ पर देखिए जो आपकी आईसी की ऑडियो input है, तो देखिए आपकी आईसी की जो यहाँ पर ऑडियो input है, आप हमेशा याद रखें कि जो ऑडियो की input वाली जो पिन है वो देखिए यहाँ पर ये जो दो नंबर वाली पिन है, देखिए यहाँ पर ऑडियो input की, उसके बगल वाली पिन की ही रेजिस्टेंस आपको चेंज करनी है। ये देखिए यहाँ पर Capacitor लगा हुआ है और Capacitor के बाद यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, उस रेजिस्टेंस को मैंने आधा कर दिया है, यानी कि आपकी जितनी भी ओम की रेजिस्टेंस लगी हुई है उस रेजिस्टेंस को आप आधा कर दें। यहाँ पर मैंने pf देखिए 924 लगाया है, आप 324, 424, 524, 624 कोई सा भी pf लगा सकते हैं। pf को जो है मैंने ऑडियो से ग्राउंड कर दिया है। ये देखिए ये वाला ग्राउंड है एक पिन पे, देखिए ग्राउंड, और दूसरी पिन हमारी input है। input आपकी कौन सी होगी, देखिए ये ग्रीन वाला वायर लगा हुआ है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, रेजिस्टेंस से हम दो हमने इसको दोनों को कनेक्ट कर दिया है। ये देखिए यहाँ पर input, यहाँ पर ग्राउंड, और फिर एक रेजिस्टेंस को चेंज कर दिया। चेंज करने का वही क्या, उसको हमने आधा कर दिया है। आधा करने से जो है आवाज़ तेज़ हो जाती है, क्योंकि यहाँ से हमने बेस करा, बेस करने से आवाज़ कम हो जाती है, फिर हमने रेजिस्टेंस को आधा कर दिया, उससे आवाज़ तेज़ हो गई। अब देखिए ये ग्रीन वाली वायर आप कौन सी पहचानेंगे कि ये ग्रीन वाली वायर पे आपको कहाँ pf लगाना है। ये देखिए ग्रीन वाली वायर जो है ये आपकी सीधी वॉल्यूम पे आ जाती है। ये देखिए यहाँ लगी हुई है, ये देखिए वॉल्यूम पे ग्रीन वायर। अगर आप pf को यहाँ नहीं लगाना चाहते हैं अगर आप pf को यहाँ नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस pf को यहाँ भी लगा सकते हैं। इस ग्रीन वाली एक एक टांग आपको ग्रीन वाली वायर पे लगानी होगी। मैं आपको देखिए आराम से दिखा देता हूँ। एक टांग जो है आपको यहाँ ग्रीन वाली वायर पे लगानी होगी और एक टांग जो है ग्राउंड पे लगानी होगी। तो उससे क्या होगा कि आपका एक चैनल के अंदर बेस आने लग जाएगा। लेकिन बेस आने के बाद क्या होगा कि आपकी आवाज़ जो है थोड़ी कम हो जाएगी और Amplifier की आवाज़ कम हो जाएगी। तो फिर आपको क्या करना होगा कि आईसी की जो ये देखिए input की जो बगल वाली पिन है, जो पहली नंबर की पिन है, वहाँ पर एक Capacitor लगा हुआ है। Capacitor के आगे एक रजिस्टेंस है, उस रजिस्टेंस को आपको आधा कर देना है। आधा का मतलब आपको हाफ कर देना है। जितनी भी आपकी रजिस्टेंस ओम के अंदर लगी हुई है उसी रजिस्टेंस को आधा कर देना है। अगर आपके पास वो रजिस्टेंस नहीं है तो जितनी रजिस्टेंस आपकी बोर्ड के अंदर लगी हुई है, जैसे कि 120 ओम की आपकी अगर रजिस्टेंस लगी हुई है तो यहाँ पर भी आप 120 ओम लगा दें नीचे से। और अगर आपकी 220 ओम लगी हुई है तो आप नीचे से 220 ओम रजिस्टेंस लगा दें। आपका circuit इसी तरीके से वर्क करेगा जैसे मैंने अभी आपको टेस्टिंग करके दिखाया। अब टेस्टिंग जो है मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ, जिसे कि आपको क्लियरली पता चल जाए कि circuit हमारा किस तरीके से काम करेगा। हमेशा याद रखें, मैंने आपको मैं एक बार और बता देता हूँ कि आईसी की पहली नंबर की पिन होगी। अगर आपको आईसी इस तरीके से पकड़नी है तो पहले नंबर की पिन होगी, अगर आईसी इस तरीके से लगी हुई है तो लास्ट वाली पिन होगी, जहाँ पर आपकी रजिस्टेंस चेंज होएगी। और pf आप चाहे वॉल्यूम पे भी लगा सकते हैं। pf जो मैंने आपको बताया, आप चाहे तो वॉल्यूम पे भी लगा सकते हैं, ग्राउंड और input पे, ग्राउंड और बीच वाली पिन पे, चाहे आगे बीच वाली पिन पे या, या पीछे से। और अगर आप यहाँ नहीं लगा सकते तो बोर्ड के नीचे लगा सकते हैं। अब देखिए मैं आपको एक बार और चेक करा देता हूँ काम कर रहा है। तो देखिए दोस्तों मैं एक बार और circuit को दिखा देता हूँ। हमारा circuit देखिए किस तरीके से काम कर रहा है। और देखिए जो circuit में हमने चेंज नहीं किया है उसकी आवाज़ देखिए किस तरीके से आ रही है। तो इससे क्या होगा, आपका एक साइड आप bass bass चल सकता है और एक साइड जो है आपका स्पीकर। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जोड़ दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।